Bienvenido a todos, कैसे हैं आप सब? I hope सब ठीक होंगे। ओके, तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ चैप्टर नंबर 7, ठीक है? Chapter number 7, singular plural, singular और PLURAL, एक चीज़ और बहुत सारी चीज़ें, ठीक है? एक और अनेक जैसे हम करते थे हिंदी में, ठीक है? तो बढ़ते हैं अपने पहले स्लाइड की तरफ और देखते हैं क्या है ये SINGULAR PLURAL। और I remember कि मैंने आपसे कहा था कि मैं वर्ब्स लेके आऊँगी, पर मुझे लगा कि ये चैप्टर उससे ज़्यादा ज़रूरी है तो मैं पहले ये लेके आई हूँ। और एक स्पेशल अनाउंसमेंट है, आज के बाद मैं वर्ब्स के साथ साथ आपके लिए दो चैप्टर लेके आऊँगी। मतलब वर्ब तो रोज़ आनी ही आनी है, क्योंकि वर्ब्स इतनी सारी होती हैं कि हमें आज से शुरू करेंगे तो कितना टाइम लग जाएगा समझते समझते। तो वर्ब्स तो आएंगी ही, और वर्ब्स के चैप्टर में मैं सिर्फ वर्ब्स ही समझाऊंगी, ठीक है, सेंटेंसेस के साथ ऑब्वियसली, बट सिर्फ वर्ब्स ही समझाऊंगी। बट उसके अलावा रोज़ या फिर हर दो दिन बाद एक दो चैप्टर, एक दो चैप्टर मैं ऐसे लेके आऊँगी जिसमें एडजेक्टिव, जिसमें प्रेपोजिशन, मतलब पूरे सेंटेंस बनने के लिए जो जो चाहिए होती है वो हर चीज़ लेके आऊँगी, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने पहले स्लाइड की तरफ। ओके, सिंगुलरिस प्लूरालिस, SINGULAR और PLURAL, ठीक है। अब ये देखिए, ये जो चार्ट मैं लेके आती हूँ ना आपके लिए, ये बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। अब मान लीजिए मैंने यहाँ पे दिए 10 एग्जाम्पल्स और बाकी के जो पालाब्रास बचे हैं, बाकी के जो वर्ड्स बचे हैं उसका क्या? तो अगर आप ये चार्ट अच्छी तरह से समझ लेंगे हर चैप्टर का, ठीक है, तो आपको हर वर्ड पे, अगर मैं मतलब ऑब्वियसली अगर मैं वर्ड का समझा रही हूँ तो वर्ड पे, वॉवल्स का समझा रही हूँ तो वॉवल्स पे, प्रोनाउंसिएशन का है तो प्रोनाउंसिएशन पे, बट जो भी मैं चार्ट में लेके आती हूँ मतलब कि वो एक लॉ होता है, एक रूल होता है किसी भी चीज़ को उस पर अप्लाई करने का। तो ये रूल है, ये लॉ है SINGULAR PLURAL का, ठीक है। तो रूल क्या है हम वो देखते हैं। अगर आप ये रूल समझ लेंगे, ये लॉ समझ लेंगे, तो हर SINGULAR PLURAL word पे आप ये ऐड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए अगर आपको एक चीज़ बोली गई है, है ना, कि ऊना कामा, और आपने बोलने हैं दिएस, 10, है ना, तो वो PLURAL हो गए, एक से ज़्यादा मतलब कि PLURAL, ठीक है। तो आप समझ पाएंगे कि हाँ, अगर ये वर्ड इस वर्ड पे, इस लेटर पे ख़त्म हो रहा है ये वर्ड, तो इसमें मैंने क्या अप्लाई करना है और क्या नहीं अप्लाई करना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, मैं जो समझाना जा रही हूँ उसका इधर एग्जाम्पल है। Palabras que terminan en, मतलब जो वर्ड्स ख़त्म होते हैं वोकालिस पे, कॉन्सोनांतेस पे और सेता जेड पे, ठीक है, उन तीनों के अलग अलग रूल हैं। तो वोकालिस पे ख़त्म होने वाले जो वर्ड्स होते हैं हमारे, वोकाल मतलब कि वोकाल जो होता है आ ए ई ओ उ, वो जब वर्ड में एंड पे आता है, ठीक है, जैसे कि बा ता, ये वोकाल पे ख़त्म हुआ, पी सो, ये भी वोकाल पे ख़त्म हुआ, तो उसमें PLURAL में अप्लाई होगा एस, मतलब बातास पी सोस, ओके। तो ये हो गया वॉवल्स वाला रूल, वोकालिस वाला रूल, जब हमारे वर्ड वोकालिस पे ख़त्म हो, शुरू हो नहीं, ख़त्म हो, ओके।
कॉन्सोनांते, कॉन्सोनांते मीन्स हमें पता ही है, वोकालिस को छोड़ के, ये पांच लेटर्स को छोड़ के बाकी जितने भी लेटर्स हैं वो कॉन्सोनांतेस होते हैं, ठीक है। तो जब हमारे वर्ड्स कॉन्सोनांतेस पे ख़त्म हो, जैसे कि एन ए, एल ए या फिर कोई भी अनदर हो सकता है, एम पे ख़त्म हो रहा है, एस पे ख़त्म हो रहा है, पी पे ख़त्म हो रहा है, एम पे ख़त्म हो रहा है, बी पे ख़त्म हो रहा है, किसी पे भी ख़त्म हो सकता है, ठीक है। तो कॉन्सोनांते पे जब ख़त्म हो तो एज इट इज़ हम वर्ड उठाएंगे और उसके आगे लगा देंगे ए एस ए, मतलब ई एस, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है कॉन्सोनांतेस पे ख़त्म होने वाले वर्ड्स, उसके आगे लगेगा प्लस ई एस, मतलब कि ई एस उसमें अप्लाई हो जाएगा, तो वो बन जाएगा PLURAL। ई एस नहीं है तो मतलब SINGULAR है, ठीक है ना। और ई एस ऐड हो गया तो बन गया PLURAL। अब मातेरियालेस, मातेरियाल, मातेरियालेस, ये भी कॉन्सोनांते है, ठीक है। तो देखा आपने, इसमें ई एस लगा है क्योंकि ये वर्ड एन पे ख़त्म हुआ है, और इसमें ए पे ख़त्म हुआ है, ओ पे ख़त्म हुआ है, तो इसमें सिर्फ एस लगा है, एस अप्लाई हुआ है। ओके, अब एक कॉन्सोनांते जेड भी है। अब जेड भी कॉन्सोनांते है बट इसका एक एक्सेप्शन है, ठीक है। जेड पे जब कोई वर्ड ख़त्म होता है तो उसके आगे ई एस नहीं लग पाता है। क्यों? क्योंकि वो एक्सेप्शन में आता है, ठीक है। जेड पे ख़त्म होगा तो हम जेड हटा देंगे। देखिए मैंने यहाँ पे लिखा है minus Z plus C E S, मतलब जेड हटा के हम लगाएंगे सी ई एस, से ए एस ए, ठीक है। तो बाता, आ पे ख़त्म हुआ, बातास, ये मैंने आपको मीनिंग पहले समझाया हुआ है। मतलब कोई भी गाउन हुआ जो हमारे कपड़ों को बचाने के लिए होता है ना, वो चाहे विंटर गाउन हो, समर गाउन हो, या आ, काम करने वाले काफ़ी ज़्यादा तरह के गाउन पहनते हैं, नर्सेज पहनती हैं, तो किसी भी तरह का गाउन हुआ कपड़ों को बचाने के लिए, ऊपर प्रोटेक्ट करने के लिए, तो वो हो गया बाता। बातास, पीसो, फ्लैट, पीसोस, फ्लैट्स। तापोन, ढक्कन, जो कैप होती है हमारे किसी भी बॉटल, किसी भी केन की, ठीक है। तापोन ढक्कन और तापोनेस बहुत सारे ढक्कन। मातेरियाल मीन्स मटेरियल और मातेरियालेस बहुत सारे मटेरियल्स अगले अलग अलग चीज़ के हो सकते हैं, ठीक है। और पेस मीन्स फिश और पेसेस मीन्स बहुत सारी फिशेस। लापिस मीन्स पेंसिल और लापिसेस मीन्स बहुत सारी पेंसिल्स, ओके। तो आगे और भी एग्जाम्पल्स हैं, देखते हैं कौन से हैं वो एग्जाम्पल्स। ओके, अब इसमें एल और ला मैंने क्यों साथ साथ लिए हैं, क्योंकि हम अभी ये आर्टिकल्स नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है। हम अभी मास्कुलिनो फेमिनिनो हम पढ़ चुके हैं, ठीक है, वो हो चुका है। अब इसमें जो ये रूल अप्लाई होना है वो होना है ऑब्जेक्ट पे। तो ऑब्जेक्ट चाहे मास्कुलिनो हो चाहे फेमिनिनो हो, एल और ला तो उसके सामने वैसे ही लगेगा जैसे हमेशा लगता है, ठीक है, जैसे मास्कुलिनो और फेमिनिनो में लगता है। पर ये रूल जो अप्लाई हो रहा है ये दोनों पे सेम ही हो रहा है, ठीक है, चाहे मास्कुलिनो हो चाहे फेमिनिनो हो। बस हमने ये देखना है कि वर्ड किस पे ख़त्म हो रहा है, आ पे ख़त्म हो रहा है ना, और देखिए SINGULAR से PLURAL हम हमेशा नाउन, अम, adjetivos, इन सब चीज़ों को कर सकते हैं, हर चीज़ को नहीं कर सकते, है ना। तो वो हमें वर्ड देखने हैं कि हाँ ये SINGULAR से PLURAL हो सकता है, मतलब एक से ये अनेक हो सकते हैं, एक से ज़्यादा हो सकते हैं। तो let's start. El parque, los parques. तो देखिए ए पे ख़त्म हो रहा है, वॉवल वॉवल है ना, तो एस अप्लाई हुआ, मतलब पार्क। ला एस्कुएला मतलब स्कूल, और लास एस्कुएलास बहुत सारे स्कूल, तो ये भी ए पे ख़त्म हो रहा है, तो इसमें अप्लाई हुआ एस। इसी तरह से ये चार पाँच पाँच हैं जो ए वॉवल पे ख़त्म हो रहे हैं, ए या ई या ओ या ऊ, ठीक है, या आ, तो सब पे एस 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 एस। मैं ब्लू में इसीलिए लेके आई हूँ तो आपको, ताकि आपको पता लगे कि सिर्फ एस अप्लाई हुआ है यहाँ पे, ठीक है। नीनिया, तो यहाँ भी एस अप्लाई हो रहा है। अब आ गया मुखेर, ठीक है, मुखेर किस पे ख़त्म हो रहा है? कॉन्सोनांते पे, कॉन्सोनांते पे ख़त्म हो रहा है, इसकी वजह से यहाँ पे ई एस लगा है, ठीक है। और मातेरियाल जैसे कि हमने पहले देखा, ये भी कॉन्सोनांते पे ख़त्म हो रहा है, मतलब ई एस। मोतो किस पे ख़त्म हो रही है? बोकाल पे, तो बोकाल पे ख़त्म होने की वजह से यहाँ पे लगा है सिर्फ एस। अब ये आ गया एक्सेप्शन वर्ड, है ना। लापिस, लापिस किस पे ख़त्म हो रहा है? जेड पे, तो लापिस ख़त्म हो रहा है जेड पे, तो आ गया E S, sorry C E S, okay. और भी कुछ वर्ड्स बनाए हैं, पर पहले उससे पहले मैं आपको ये सारे बोल के बता देती हूँ, ठीक है। El parque, los parques, park. La escuela, las escuelas, school. La silla, las sillas, chair. El piso, los pisos, flat या फ्लैट्स। मैंने इसमें एक ही इन ट्रादुक्शन जो है, ट्रांसलेशन वो एक की ही ली है, या इसकी या इसकी, ठीक है, सिर्फ समझाने के लिए है ये। तो इसमें मैंने द ये वो सब अप्लाई नहीं किया ताकि आप कंफ्यूज ना हो, और फोकस हमेशा वर्ड पे रखें, मतलब जो हमारा चैप्टर है मैं उसी की ट्रांसलेशन लेना पसंद करती हूँ। अब मैंने यहाँ पे द लगा देती तो आप उसको भी देखते और पार्क को भी देखते, नहीं, यहाँ हमारा फोकस है SINGULAR PLURAL, तो हम लेंगे सिर्फ ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। ओके, एल शैम्पू, लोस शैम्पूस मतलब शैम्पू, ठीक है, वो बॉटल्स में हो सकता है, पैकेट में हो सकता है, सैशेज में हो सकता है, किसी भी तरह। La niña, las niñas, girl. La mujer, las mujeres, woman. El material, los materiales, material. La moto, las motos, bike. El lápiz, los lápices, pencil, ठीक है। और भी हैं ऐसे ही कुछ वर्ड्स, चलिए देखते हैं कौन से हैं।
ओके, अब ये आया el pez, los peces, fish. El hombre, los hombres, man. El taxi, los taxis, taxi. La piscina, las piscinas, swimming pool. La biblioteca, las bibliotecas, library. La librería, las librerías, book shop, ठीक है। बिब्लियोटेका होता है जहाँ पे हम बैठ के बुक्स पढ़ सकते हैं, जहाँ पे ऑलरेडी बुक्स होती हैं पढ़ने के लिए, वहाँ से ख़रीदी नहीं जाती, ठीक है ना। आपको सबको पता ही होगा, यहाँ पे हर छोटे से छोटे पुएब्लो में, मतलब हर छोटे से छोटे टाउन में या विलेज में या बड़े से बड़ी सिटी में भी हर एरिया का अपना एक लाइब्रेरी होती है यहाँ पे, है ना। तो बिब्लियोटेकास और बिब्लियोटेका। और लिब्रेरिया होती है बुक शॉप, जहाँ से हम बुक्स खरीदते हैं, ठीक है। तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना। इसकी जो ट्रांसलेशन है वो हिंदी इंग्लिश से ज़्यादा लाइब्रेरी में मैच करती है, बट ये अलग अलग है, okay. El hospital, los hospitales, hospital. El avión, los aviones, airplane. La moto, las motos, bike. ये आई थिंक रिपीट हो गया है, I am sorry. La discoteca, las discotecas, disco. और आगे जाके आ रहे हैं सेंटेंसेस, ठीक है। तो वो भी मैंने इसी पे बनाए हैं थोड़े बहुत लेके, तो देखते हैं कौन से हैं वो sentences. El parque es bonito, los parques son bonitos, ठीक है। मतलब article as it is change होगा ही होगा, ठीक है। बट जो रूल आज का है वो है SINGULAR से PLURAL, मतलब एस अप्लाई करेंगे, ई एस अप्लाई करेंगे। अब अगर आपको ये रूल पता होगा, ठीक है, या आपको रूल पता है कि वॉवल पे ख़त्म होने में, मतलब वोकालिस पे ख़त्म होने वाले वर्ड पे एस ही अप्लाई होता है। अब अगर इन वर्ड्स के अलावा और कोई वर्ड आपके सामने मैं रखूँगी, ठीक है, बोल्सो, कामीसा, या फिर कामा, या फिर बेंताना, या फिर मुएबले, या फिर कोखीन, या फिर अलमुआदा। अब ये वर्ड्स हम धीरे धीरे आगे जाके पढ़ेंगे, बट आपको पहले से पता होगा कि अगर SINGULAR है तो इसमें मैंने ई एस नहीं अप्लाई करना है अगर ये वॉवल पे नहीं ख़त्म हो रहा है, सिर्फ एस अप्लाई करना है, ठीक है ना। तो ये वर्ड, ये जो लॉ है, ये जो रूल्स है, ये थोड़े बहुत पता होने ज़रूरी हैं। बहुत ज़्यादा मत डीप में जाइए, बट थोड़े बहुत आने हमें ज़रूरी होते हैं, ठीक है। El avión no va, मतलब avión जो है, एयरप्लेन जो है वो नहीं चल रहा है, नहीं फंक्शन कर रहा है। Los aviones no van, ठीक है। El lápiz está roto, los lápices están rotos.
La biblioteca está cerrada. Sorry, इसका ट्रांसलेशन बता दूं मैं। El lápiz está roto means pencil टूट चुकी है और बहुत सारी पेंसिल्स टूट चुकी हैं, ठीक है। ओके, la biblioteca está cerrada, las bibliotecas están cerradas मतलब लाइब्रेरी बंद है और लाइब्रेरीज बंद हैं, ठीक है। La farmacia está limpia, las farmacias están limpias, ठीक है। फार्मेसी जो है, जो हमारी केमिस्ट शॉप होती है, वो साफ है, वो क्लीन है और सब फार्मेसीज मतलब फार्मेसीज क्लीन हैं। ओके, La mujer está en el bus, las mujeres están en el bus, okay, मतलब वुमेन जो है वो बस में है और वुमेन्स जो हैं, वुमेन जो हैं सॉरी, वो बस में हैं, मतलब यहाँ एक वुमेन और यहाँ कितनी सारी वुमेन, ठीक है। तो ये आपका चैप्टर हो गया क्लियर। अब हम अगली बार लेके आएंगे वर्ब्स और, और भी कुछ मैं सोच रही हूँ, मैं भी एडजेक्टिव्स लेके आऊँ इस बार, ठीक है, या फिर पोसिसियोनेस, मतलब जैसे हम कहते हैं ना कि, अम, मैं कल से नहीं आऊँगा, तो ये से जो है वो, अ, प्रीपोजिशनेस होती हैं, ठीक है। तो वो भी हमें पता होनी ज़रूरी है कि लगनी चाहिए एक सेंटेंस में, ठीक है। तो let's see क्या लेके आते हैं। और फिलहाल के लिए यहीं तक। I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने आगे फ्रेंड्स के साथ, ताकि वो भी इस चीज़ का, अ, एडवांटेज ले सकें सीखने का घर बैठे। ओके, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Hasta pronto, अपना ख्याल रखिएगा।